Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? I hope आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। आज के डिस्कशन में हम बहुत सारी चीज़ें जानेंगे जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है और साथ ही आपके एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछी भी जाती है। अगर वीडियो आप लोग देखते हैं तो उसका रिव्यू जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए, because अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है उसके बारे में भी बताइएगा, अगर नहीं भी आ रही है तो भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर कीजिए। तो आइए आज का डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करेंगे। एक डे से शुरुआत करेंगे जिसका नाम है world refugee day. Every year हम 20 जून को सेलिब्रेट करते हैं। रिफ्यूजी जो है, रिफ्यूजी का मतलब ही क्या रहता है, क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से या फिर क्लाइमेटिक रिफ्यूजी भी रहते हैं, ठीक है। जैसे बाढ़ आ गई, फ्लड आ गया, तो अपने एरिया को छोड़ के अनदर एरिया में जाते हैं, तो वो भी रिफ्यूजी ही कहलाते हैं। जैसे रोहिंग्या कम्युनिटी रही, रोहिंग्या रिफ्यूजी जो हैं म्यांमार रखाइन स्टेट से निकल के आई और अनदर अनदर कंट्रीज़ में जो है वो गई। हमारी कंट्रीज़ में भी कुछ टेन थाउजेंड जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ हैं वो हमारी कंट्री में आई, तो काफ़ी इंटरनेशनल लेवल पे इन सब चीज़ों को रिकॉग्नाइज़ किया गया था। तो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे जो है ये डेजिग्नेट किया जाता है international day by the United Nations. Okay, next हम यहाँ पे देखते हैं international day for the elimination of sexual violence. Sexual violence जो है वो काफ़ी हद तक रहता है, अगर वर्ल्ड की बात करें, अपनी कंट्री की बात करें तो, तो इसको कैसे हम लोगों ने ख़त्म करना है, बेसिकली इसी पर्पज़ से हम लोग जो है international day for the elimination of sexual violence को सेलिब्रेट करते हैं। तो ईच ईयर 19 जून को ये सेलिब्रेट किया जाता है और लोगों में अवेयरनेस फैलाने की कोशिश की जाती है कि कैसे हम इन सब चीज़ों को रोक सकते हैं, ठीक है। जो कॉन्फ्लिक्ट रहता है related sexual violence, sexual violence जो है इसके जो विक्टिम्स रहते हैं तो प्राइम, प्राइमरली जो विक्टिम है एक तो वुमेन हो गई। वुमेन जो है one of the worst crimes committed against the human beings और एनिमल्स, ठीक है। तो यहाँ पे साइकोलॉजिकली एंड इमोशनली डैमेज किया जाता है उनकी, अगर बात करें वुमेंस को। थीम क्या है इसकी कि प्रिवेंट करना है, प्रोटेक्ट करना है हम लोगों ने, एनहेंस करना है structural and operational prevention of conflict related sexual violence. तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे वर्ल्ड्स बिगेस्ट प्लांट, यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट जो है ये कहाँ पे अभी इसका आइडेंटिफाई किया गया है, तो ये आइडेंटिफाई किया गया है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। जो shallow waters of the coast है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ पे इसको आइडेंटिफाई किया गया है। या-, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, इसकी पिक्चर जो है बीबीसी न्यूज़ के द्वारा ये पिक्चर जो है ये कैप्चर की गई है। तो यहाँ पे वर्ल्ड लार्जेस्ट लिविंग प्लांट जो है ये आइडेंटिफाई किया गया shallow waters of the coast of Western Australia. अब हम ऑस्ट्रेलिया की पहले लोकेशन देख लेते हैं। अपनी कंट्री के संदर्भ में देखिए ये हमारी कंट्री है, तो यहाँ पे आप देखिए ऑस्ट्रेलिया है। इसका जूम मैप भी आप लोग देख लीजिए ताकि कोई भी आपको डाउट ना रहे। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल जो है वो कैनबेरा है, क्लियर।
तो यहाँ पे जो अभी ये बिगेस्ट बिगेस्ट जो प्लांट यहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया है तो वेस्टर्न ये कोस्ट जो है ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया है, ठीक है। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया जो है अलग अलग यहाँ पे डिवाइड किया गया है अलग अलग पार्ट्स में, ठीक है। जैसे वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया हो गया, northern territory, south south Australia, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वींसलैंड है, न्यू साउथ वेल्स है, क्लियर। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेलबर्न है, तो कैनबरा इसकी कैपिटल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तास्मानिया, तो यहाँ पे जो अगर देखें तो बास स्ट्रेट है, ठीक है, और ये है तास्मान सी। यहाँ पे इस साइड कौन सी कंट्री है आप बताएँ मेरे को, ठीक है। तास्मान सी के बिटवीन कौन कौन सी कंट्रीज आती है, एक तो ऑस्ट्रेलिया, दूसरी कंट्री आप लोग बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे आप इंडियन ओशन देख सकते हैं, कोरल सी है, और ये है ग्रेट बैरियर जो रीफ्स है, ठीक है, और ये गल्फ ऑफ कैपिट कैपिटेरिया और तैमूर सी। तो सारी जो चीज़ें हैं आप लोगों के सामने है। टेरिस स्ट्रेट है ये पपुआ न्यू गिनिया और ऑस्ट्रेलिया के बिटवीन आपको टेरिस स्ट्रेट जो है वो देखने को मिलता है। तो I hope आपको ये सारी लोकेशंस जो हैं वो क्लियर हुई होंगी। अब यहाँ पे बात करते हैं इसका नाम क्या है, वर्ल्ड बिगेस्ट जो प्लांट अभी आइडेंटिफाई किया गया है, तो इसका नाम जो है यहाँ पे आप देखें वो है पोसिडोनिया, पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिसिस, क्लियर। तो ये नाम याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि ये नाम जो है रिसेंटली अभी न्यूज़ में था, ये किससे रिलेटेड है, तो स्टेटमेंट की फॉर्म में आपसे पूछा जा सकता है, क्लियर। तो यहाँ पे अगर बात करें ये जो इसका जो स्ट्रेचेज है यानी कि ये फैला कहाँ है, मोर देन 112 माइल्स यानी कि 180 किलोमीटर तक फैला है इन शार्क बे, क्लियर। तो वेल्डरनेस एरिया प्रोटेक्ट जो किया गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंडर इसको प्रोटेक्ट किया गया है। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे माइक्रो प्लास्टिक के बारे में। माइक्रो प्लास्टिक हाल ही में अभी न्यूज़ में है। माइक्रो प्लास्टिक की अगर बात करें तो बहुत ही छोटे-छोटे प्लास्टिक के जो कण रहते हैं ना, पार्टिकल्स जो रहते हैं प्लास्टिक के, वो तो ओशियंस में तो देखने को मिलते ही हैं। ओशियन से फिशेस जो है उसको कंज्यूम करती है। अगर फिश, वही फिश को अगर ह्यूमन बीइंग कंज्यूम कर रहा है तो एक पर्टिकुलर ह्यूमन की बॉडी में ये माइक्रो प्लास्टिक जब चले जाते हैं तो कैंसर क्रिएट करते हैं एक ह्यूमन की बॉडी में, क्लियर। तो माइक्रो प्लास्टिक जो है इनको डीकम्पोज होने में सालों साल लग जाते हैं, यानी कि हंड्रेड्स ईयर लग जाए, हंड्रेड से भी ज़्यादा यहाँ पे जो है डीकम्पोज होने में इनको समय लगता है, ठीक है। तो अगर बात करें यहाँ पे माइक्रो प्लास्टिक की, अभी साइंटिस्ट के द्वारा पाया गया है कि जो माइक्रो प्लास्टिक पाए गए हैं, छोटे-छोटे प्लास्टिक के पीसीस पाए गए हैं, smaller than a grain of rice, ठीक है, यानी कि राइस का जो दाना रहता है, ठीक है, तो उससे भी बहुत छोटे ये माइक्रो प्लास्टिक जो है ये आइडेंटिफाई किए गए हैं अंटार्कटिक स्नो में फर्स्ट टाइम। तो यहाँ पे जो इन्फ्लुएंस प्रभाव पड़ा है किसका पड़ा है, क्लाइमेट का।
क्लियर? तो मेल्टिंग हुआ, आइस मेल्ट हुई, जिसके कारण जो है सी लेवल इंक्रीज भी हुआ, जिसके कारण फ्लड्स आए अनदर एरियाज में। तो प्रीवियस अगर स्टडी की बात करें, यहाँ पे जो माइक्रोप्लास्टिक पाए गए हैं काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है एक ह्यूमन की हेल्थ के ऊपर और इन्वायरमेंट की हेल्थ के ऊपर भी। फाइंडिंग जो पाए गए माइक्रोप्लास्टिक, ये फ्रेश एंटार्क्टिक स्नो हाईलाइट्स में पाए गए और ये प्लास्टिक पोल्यूशन का एक मुद्दा सामने आता है और मोस्ट रिमोट जो रीजन्स है वर्ल्ड के, वहाँ पे ये माइक्रोप्लास्टिक्स पाए गए हैं। क्लियर? यहाँ पे आप देख सकते हैं माइक्रोप्लास्टिक, यहाँ पे छोटी छोटी फिशेस जो हैं माइक्रोप्लास्टिक को अगर कंज्यूम करेंगी तो वो भी मरेंगी। क्लियर? तो ओशियंस के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। अगर माइक्रोप्लास्टिक की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइनी पीसीज होते हैं प्लास्टिक के जो आपको ओशियंस में देखने को मिलते हैं और ये प्लास्टिक जो है डिग्रेड एंड ट्रांसफॉर्म होता है इनटू माइक्रोप्लास्टिक। ठीक है, अगर कहीं बीच पे गए, वहाँ पे अगर जूस की बॉटल या फिर कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं लोग, तो वहाँ पे डंप कर रहे हैं ओशियंस में। तो ओशियंस में डंप करने के बाद ये जो बोटल्स हैं ये किस में कन्वर्ट हो जाती हैं, छोटे-छोटे माइक्रोप्लास्टिक्स में कन्वर्ट हो जाती हैं, जो काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है एक, अ, फ़िश के लिए या वहाँ पे जो टर्टल्स रहते हैं मेरीन लाइफ में, और ह्यूमन बींग्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ये खतरनाक साबित होती हैं। माइक्रोप्लास्टिक जो है आज के टाइम में फूड चेन में भी जा रही है। आपको मैंने पहले ही बताया कि अगर कोई फ़िश इसको कंज्यूम करती है, वही फ़िश को अगर ह्यूमन बीइंग कंज्यूम करेगा तो ह्यूमन बीइंग की बॉडी में भी माइक्रोप्लास्टिक जो है वो एंटर कर जाएंगी। 200 मिलियन टन जो प्लास्टिक है एवरी ईयर एंटर होती है ओशियन में। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ये, अ, क्वांटिटी है, 280 मिलियन टन है। क्लियर? तो यहाँ पे बात करें अगर लार्ज मैन्युफैक्चरिंग की बात करें और, अ, सबसे ज़्यादा ब्यूटी प्रोडक्ट्स जो हैं, ठीक है, तो ये यहाँ से निकल के आती है प्लास्टिक। मैरीन एनिमल्स जो है प्लास्टिक को खाते हैं और ये क्या ब्लॉकेज कर देते हैं उनका डाइजेस्टिव सिस्टम, और फिशेस जो है उनकी बहुत, बहुत सारी, बहुत सारे ह्यूज तौर पे फिशेस की डेथ होती दिखती है आपको। क्लियर? तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं रिसर्चर्स के द्वारा भी जो सैंपल्स पाए गए हैं स्नो में, 19 डिफरेंट साइट से उन्होंने सैंपल्स लिए। कौन सी 19 डिफरेंट साइट्स? रोस आइस जो, अ, शेल्फ है इन अंटार्कटिका, एंड डिस्कवर किया गया वहाँ पे plastic particles in all them. तो यहाँ पे 13 डिफरेंट टाइप्स के प्लास्टिक पाए गए हैं। मोस्ट कॉमन जो पाया गया है वो पॉली इथाइलिन टेट्रापैथलेट, जिसको पीईटी बोला जाता है। और ये जो प्लास्टिक है मोस्टली यहाँ पे सॉफ्ट ड्रिंक बोटल्स बनाने के काम आता है और क्लोथिंग में काम आता है। एवरेज की अगर बात करें 29 माइक्रो प्लास्टिक पार्टिकल्स पाए गए हैं पर लीटर ऑफ मेल्टेड स्नो में, और हायर देन है ये मैरीन कंसंट्रेशन जो रिपोर्ट किया गया previously surrounding Ross Sea and Antarctic Sea ice में। माइक्रो प्लास्टिक जो है ट्रैवल करते हैं thousand of kilometres through the air, यानी कि हवा में भी आपको ये माइक्रो प्लास्टिक देखने को मिलते हैं। और ये प्रेजेंस यानी कि presence of humans in Antarctica and establish करता है माइक्रो प्लास्टिक फुटप्रिंट। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा, अभी आपको समझ में आया होगा कि माइक्रो प्लास्टिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा हानिकारक है एक ह्यूमन के लिए भी, इन्वायरमेंट के लिए भी और एनिमल्स के लिए भी। अगर हम बात करें यहाँ पे अंटार्कटिका की लोकेशन, आप यहाँ पे देख सकते हैं अंटार्कटिका की लोकेशन, ये हमारी कंट्री है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अंटार्कटिका, तो ये है अंटार्कटिका। यहाँ पे माइक्रोप्लास्टिक की संख्या जो है काफ़ी ह्यूज तौर पे पाई गई है। तो ये जूम मैप है, वेस्ट अंटार्कटिका में ये सारी चीज़ें और ईस्ट अंटार्कटिका में भी पाई गई हैं। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा। 2019 में यूपीएससी के द्वारा ये क्वेश्चन पुट किया गया था कि why is there great concern about micro beads and that are released into environment, यानी कि ग्रेट कंसर्न जो है, यानी कि चिंता की जो बात है माइक्रो बीड्स को लेके जो रिलीज होती है इन्वायरमेंट में, तो इसका क्या कारण है, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट है they are consider harmful to marine ecosystem. B है they are consider to cause skin cancer in children. Option C है they are small enough to be absorb by crop plant in irrigation field. Option D है they are often found to be used at food adulterants. तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है, ये कमेंट सेक्शन में इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। तो ये था इंपॉर्टेंट सेशन आज का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप वीडियो देख रहे हैं क्लियर तो उस कमेंट भी ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, क्लियर। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video. जय हिंद।